हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। गाइस आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिंदी सागर ज्ञान में। गाइस आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मर्चेंट नेवी में कौन से पोस्ट के लिए आपको कौन सा कोर्स करना होता है, उस कोर्स के बाद में आपको क्या करना होता है कि मर्चेंट नेवी में आपको प्रमोशन मिले और आपकी salary इंक्रीज हो जाए। इस सबसे संबंधित आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, क्योंकि मर्चेंट नेवी को आप सब अच्छी salary के लिए जानते हो, लेकिन वो अच्छी salary किस पोस्ट पे मिलती है और उसके लिए आपको क्या कोर्स करना होता है और मर्चेंट नेवी ज्वाइन करते टाइम आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी होती है, इस सब से रिलेटेड आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बीच-बीच में हम आपको अच्छे-अच्छे टिप भी देने वाले हैं मर्चेंट नेवी से रिलेटेड, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, साथ में अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा हमारे वीडियो को, जिस-, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिल सके आपके लिए अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाने के लिए। तो बिना किसी का टाइम गंवाए हम आपका वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला जो कोर्स होता है मर्चेंट नेवी का वो होता है gp rating. Gp rating course जो होता है वो 10वीं पास बच्चा कर सकता है। 6 महीने का ये एकेडमिक कोर्स होता है। डीजी अप्रूव्ड एकेडमी से ही आपको करना है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये जो कोर्स है वो डीजी अप्रूव्ड एकेडमी से ही करना है। डीजी अप्रूव्ड एकेडमियों की लिस्ट के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को आप ओपन करोगे तो आपके नियर में कौन सा डीजी अप्रूव्ड एकेडमी है उसका आपको डिटेल्स वहां से आप ले सकते हो। gp rating course करने के बाद में आपको कौन-कौन सी पोस्ट मिल सकती है। पहली जो पोस्ट मिलती है डेक साइड में वो मिलती है ट्रेनिंग ओएस। यदि आप डेक साइड चूज़ करते हो तो आपको मिलती है ट्रेनिंग ओएस। उसके बाद यदि आप इंजन साइड चूज़ करते हो तो आपको मिलती है ट्रेनिंग वाइपर। ट्रेनिंग ओएस और ट्रेनिंग वाइपर की salary 200 डॉलर से लेके 400 डॉलर तक हो सकती है। ये डिपेंड करती है आप कौन सी कंपनी में ज्वाइन किए हो, कौन सा टाइप आपका शिप है, इन सबसे डिपेंड करती है आपकी salary. अच्छी salary कौन से शिपों पे मिलती है, इन सबसे संबंधित भी हम डिस्कस करने वाले हैं इसी वीडियो में, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो आपने यदि gp rating course किया है तो डेक साइड में आप ट्रेनिंग ओएस, इंजन साइड में आप ट्रेनिंग वाइपर। स्टार्टिंग आपका salary होगा 200 से 400 डॉलर। उस पोस्ट पे आपको 6 मंथ काम करना होगा। तो 6 मंथ का कोई शुरुआत में कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, इसके लिए आपका 9 मंथ का कॉन्ट्रैक्ट होगा। फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट आपका 9 मंथ का होगा। आप 9 मंथ जब काम करके आओगे शिप पे, उसके बाद में आप वॉच कीपिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। यदि आप अच्छी कंपनी में जॉब किए हो, अच्छी शिप पे काम किए हो, तो आप वॉच कीपिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। आप यदि पूरे क्राइटेरिया को फॉलो करते हो तो आपका वॉच कीपिंग मिल जाएगा। आपका वॉच कीपिंग कहाँ से मिलेगा? एमएमडी से। आपको पहले कुछ डॉक्यूमेंट फिलअप करने होंगे, वो डॉक्यूमेंट आप पूरे कर देते हो तो आपको वॉच कीपिंग मिल जाएगा। वॉच कीपिंग जैसे ही मिल जाएगा आप हो जाएंगे ओएस या वाइपर।
बहुत सारी कंपनियाँ वॉच कीपिंग वाले लड़कों को ए बी या ऑयलर भी ले लेती है, लेकिन बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी है जो ट्रेनी ओ एस, ट्रेनी वाइपर, फिर ओ एस, फिर वाइपर, ये चीज़ें भी रखती है। तो आपको फिर नौ महीने का एक कॉन्ट्रैक्ट दोबारा मारना पड़ेगा वाइपर पे या ओ एस पे। पहले आप ट्रेनी वाइपर थे, अब आप वाइपर हो गए या ऑयलर हो गए। यदि आप वाइपर हो गए तो आपकी salary पाँच सौ डॉलर से सात सौ डॉलर के बीच मिलेगी। यदि आप ऑयलर हो गए तो आपको सात सौ डॉलर से पंद्रह सौ डॉलर के बीच मिलेगी। ये डिपेंड करता है कौन से शिप पे आप जॉब कर रहे हो और कौन सी कंपनी में आप जॉब कर रहे हो। सेम डेक साइड में हो गया, डेक साइड में आप ओ एस हो जाओगे तो पाँच सौ से सात सौ डॉलर मिलेगा, आप ए बी हो जाओगे तो सात सौ से पंद्रह सौ डॉलर मिलेगा। इसके बाद में आपका डेक साइड में बोसन हो जाओगे और इंजन साइड में फिटर हो जाओगे। डेक साइड में यदि बोसन हो गए तो आपका पंद्रह सौ से अठारह सौ डॉलर salary हो जाएगा और इंजन साइड में यदि आप फिटर हो गए तो आपका salary पंद्रह सौ से अठारह सौ हो जाएगा। ये सिर्फ gp rating के लिए। जी gp rating का कोर्स करने के बाद में इससे अच्छा भी प्रमोशन लड़के लेते हैं, लेकिन उसके लिए काफ़ी मशक्क़त करनी होती है। यहाँ तक प्रमोशन ठीक से मिल जाते हैं, थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन यहाँ तक प्रमोशन आपको अच्छे से मिल जाते हैं। लेकिन इससे ऊपर आपको प्रमोशन लेना है तो उसके लिए आपको काफ़ी मशक्क़त करनी होती है, काफ़ी सारे कोर्सेज करने होते हैं, काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स देने होते हैं। इन सब से संबंधित भी हम आपके लिए वीडियो लेके आएंगे आने वाले टाइम में, लेकिन अभी सिर्फ इतना ही। तो गाइस आज हमने जाना gp rating course करने के बाद में आप किस टाइप से प्रमोशन ले सकते हो। आने वाले टाइम में हम बाकी सारे कोर्सेज को भी कवर करने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, साथ में इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर।